ए और बी के आय का अनुपात सात अनुपात आठ है और बी और सी के आय का अनुपात चार अनुपात तीन है। ए और सी के बचत का अनुपात चार अनुपात तीन और बी और सी को मिलाकर उनके बचत से ए के बचत का अंतर बत्तीस हजार रुपए है। यदि दिया गया है कि उनका व्यय बराबर है तो बी का वेतन कितना हमें ये बताना, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, हमारे पास A ratio B ratio C है, जिनकी इनकम का Ratio कितना दे रखा है, सेवन Ratio एट और फोर Ratio थ्री दे रखा है। तो सबसे पहले इसको बराबर करो, तो यहाँ नीचे दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा, seven ratio eight ratio six आ जाएगा। ये क्या है, इनकी इनकम का Ratio है, ठीक है। यहाँ इनकी एक्सपेंस का Ratio लिखेंगे और नीचे इनकी सेविंग का Ratio आ जाएगा, ठीक है। तो ए और सी की सेविंग का Ratio कितना दे रखा है, फोर Ratio थ्री दे रखा है। अब नीचे क्या दे रखा है, उनका व्यय बराबर है, तो सात में से क्या घटाएंगे कि चार आ जाएगा, तीन घटाएंगे। छह में से कितना घटाएंगे कि तीन आ जाएगा, तीन घटाएंगे, तो यहाँ भी तीन घटाएंगे, तो यहाँ कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा। अब क्या बोल रहा है, बी और सी को मिलाकर उनकी बचत से ए के बचत का अंतर इतना है, तो बी और सी को मिलाओ कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। आठ में से चार गया कितना आ जाएगा, चार Ratio आ जाएगा। तो चार Ratio की वैल्यू कितनी दे रखी है, बत्तीस हजार दे रखी है, तो एक Ratio की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आठ हजार आ जाएगी, ठीक है। हमसे किसका वेतन पूछा है, बी का पूछा है ना, तो बी का Ratio कितना है, एट Ratio है, तो एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा, चौसठ हजार आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर फोर क्या देगा हमें, करेक्ट आंसर देगा।